Hello friends, welcome to study pre questions. इस वीडियो में हम आज कवर करेंगे झारखंड के संस्कार एवं परंपरा से संबंधित सभी महत्वपूर्ण प्रश्न। और वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो हमारा चैनल स्टडी प्री क्वेश्चंस को सब्सक्राइब कर लें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? जनजातीय जीवन की आधारशिला उनकी परंपराएं हैं, सही है। आदिवासी प्रकृति पूजक होते हैं, ये भी सही है। जनजातियों में नामकरण, गोत्र बंधन, शादी ब्याह जैसे उत्सव प्रकृति से प्रेरित होते हैं, ये भी सही है। तो सही आंसर होगा उपर्युक्त सभी कथन सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, झारखंड का जनजातीय परिवार कैसा है? सही आंसर होगा पितृसत्तात्मक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनजातीय परिवार में संतान किसका गोत्र पाता है? तो जनजातीय परिवार में संतान पिता का गोत्र पाता है। अगला प्रश्न है, जनजातीय परिवार में शादी होने के बाद लड़की किसका गोत्र अपनाती है? सही आंसर होगा पति का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, उरांव जनजाति में परिवार के धन पर किसका अधिकार होता है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए, पुरुष का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हो जनजाति में किस आधार पर परिवार बनते हैं? सही आंसर होगा ऑप्शन ए, किली। हो जनजाति में किली के आधार पर परिवार बनते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संथाल जनजाति में दीक्षा संस्कार को किस नाम से पुकारा जाता है? ये क्वेश्चन मैंने पहले भी कराया है। सही आंसर होगा चाचो छठियार। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संथाल जनजाति के जन्म संस्कार के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? जन्मजात शिशु का नाल तीर के नोकीले धार से काटा जाता है, सही है। प्रसव के पहले नौ माह के गर्भावस्था में स्वाद भक्षण कराया जाता है, यह भी सही है। जन्म के बाद पारू बूढ़ी एवं छठियारी मनाई जाती है, यह भी सही है। तो सही आंसर होगा उपर्युक्त सभी कथन सत्य हैं। अगला प्रश्न है, झारखंड की प्रायः सभी जनजातियों के सामाजिक संरचना में किस व्यवस्था की उपस्थिति उपस्थिति रहती है? तो आप सबको पता होगा कि जनजातियों के सामाजिक संरचना में गोत्र व्यवस्था की उपस्थिति रहती है।
अगला क्वेश्चन है, मुंडा जनजाति में विवाह की बात निम्न में से किसके द्वारा तय की जाती है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी, चीरी ओरिकी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हो जनजाति में लड़के के माता-पिता निम्न में से किसे लड़की के माता-पिता के घर में भेजकर शादी ठीक करते हैं? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, सुइया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, झारखंड की जनजातियों में धार्मिक विश्वास और आस्था का आधार है। आप पढ़े होंगे कि झारखंड के लगभग सभी जनजातियों के प्रमुख देवता जो है बोंगा है, तो उनके धार्मिक विश्वास और आधार है, आस्था का आधार है बोंगा। तो सही आंसर होगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विवाह के पूर्व सगाई की रस्म निम्न में से किस जनजाति में की जाती है? ये क्वेश्चन पहले पूछा जा चुका है। सही आंसर होगा इसका बंजारा। विवाह के पूर्व सगाई की रस्म बंजारा जनजाति में की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस जनजाति के लोग मृत्यु के पंद्रह दिन बाद कमावन रस्म करते हैं? सही आंसर होगा option B, Korwa. Next question देखते हैं, जनजातियों के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? मृत्यु के बाद शव को गाड़ने और जलाने की दोनों प्रथाएं हैं, ये सही है। मृत्यु छूत प्रायः नौ दिनों तक मनाया जाता है, ये भी सही है। मुंडा समुदाय की जातियों में उम्बुल आदेर रस्म होता है, ये भी सही है। तो सही आंसर होगा इसका उपर्युक्त सभी कथन सत्य हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी जनजाति मृत्यु के बाद जगटोपा व सबसी रस्म करते हैं? जगटोपा व सबसी रस्म करते हैं। तो सही आंसर होगा इसका ऑप्शन ए, हो जनजाति के लोग मृत्यु के बाद जगटोपा व सबसी रस्म करते हैं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thanks for watching.